नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं नई माइक्रो SUV के बारे में। Tata मोटर्स जल्दी अपनी माइक्रो SUV HBX को फेस्टिव सीजन के पहले इंडियन मार्केट में लॉन्च करने वाले हैं, लेकिन लॉन्च करने के पहले ही इस गाड़ी के नाम की हवाएं उड़ रही थी, सबको इसने बंद कर दिया गया। ऑफिशियली Tata ने इसका नाम Tata Punch होगा ये रिवील कर दिया गया। इस वीडियो में आपको Tata Punch के बारे में वो सब कुछ बताऊंगा जो Tata ने ऑफिशियली रिलीज़ किया है। इस गाड़ी के कंसेप्ट को सबसे पहले 2019 में जिनेवा मोटर शो में रिवील किया गया था, कोड नेम H2X के साथ। उसके बाद अगले ही साल 2020 में इंडियन ऑटो एक्सपो में वापस Tata ने इसको रिवील किया गया, कोड नेम HBX दिया गया। वहीं बस इंडियन मार्केट में इसका माहौल बनना शुरू हो गया और एक माइक्रो SUV का लोग इंतज़ार करने लग गए। सबसे बड़ी बात इस गाड़ी के बारे में एक बजट और इसका अट्रैक्टिव डिज़ाइन जो लोगों को काफ़ी इंतज़ार करने के लिए प्रभावी हो गया। वक्त के साथ इस गाड़ी के गाड़ी को कई सारे नाम दिए गए, जैसे Tata टिमैरो, Tata हॉर्नबिल, लेकिन अब ऑफिशियली इसका नाम Tata Punch होगा। Tata मोटर की ये दूसरी गाड़ी जो अल्फा आर्किटेक्चर प्लेटफॉर्म पर तैयार होगी। पहली गाड़ी Tata Altroz थी। दूसरा पॉइंट अगर मैं बात करूं, इसकी डायमेंशन के आधार पर हम अंदाज़ा लगान लगाएंगे कि पंच में कैबिन स्पेस कितना होगा। जिस कंसेप्ट को ऑटो एक्सपो में रिवील किया गया था उसकी डायमेंशन आपको अपनी स्क्रीन पे आपकी स्क्रीन पे देखने के लिए मिल रही होंगी। उसका इसका लेंथ होगा three eight four zero M M, width होगा one two one eight two two M M, height होगी सोलह सौ पैंतीस एम एम, व्हील बेस होगा two four five zero M M. Launch होने के बाद ये डायरेक्ट कंपीट करेगी मारुति इग्निस और Mahindra K U V one double O N X T से एन एक्स टी को। इसलिए तीनों को कंपेयर करूं तो मैं आपको Tata Punch की सभी चीज़ों में ये इग्निस और K U V one double O से आगे देखने को मिल जाएगी। इस गाड़ी में आपको दो तरह के पेट्रोल इंजन देखने को मिलेंगे, डीजल इंजन आपको इसमें देखने के लिए नहीं मिलेगा। पहला ऑप्शन होगा Tata टियागो, टिगोर और Tata Altroz में 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर इंजन जो कि 84 bhp की पावर प्रोड्यूस करेगा और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क। और ट्रांसमिशन की अगर मैं बात करूं तो मैनुअल और AMT दोनों ही ट्रांसमिशन में मिल जाएगी। रही बात माइलेज की, तो 21 से 22 का माइलेज क्लेम करेगी शायद Tata इसके बारे में। दूसरा इंजन आपको इसमें 1.2 लीटर टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन मिल जाएगा विद डायरेक्ट इंजेक्शन टेक्नोलॉजी। ये इंजन लगभग 108 bhp की पावर, टॉर्क 140 mm, मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ही मिलेगा। लेकिन ये इंजन आपको टॉप एंड सेकंड टॉप और टॉप मॉडल में देखने के लिए ही मिलेगा। डिज़ाइन की बात करूं, आज तक Tata मोटर ने अपनी किसी भी कार को production model किसी भी कार का production model बनाया वो अप्रोक्स 90% तक सिमिलर रहा है, जो कि Tata ने फोटो में रिवील किया है, रिवील करके प्रूफ कर दिया है। इसका अभी तक आपने एक ही इमेज को, Tata ने एक ही इमेज को रिवील किया है जिसमें आपको फ्रंट और साइड लुक देखने के लिए मिल रहा है। रियर प्रोफाइल की बात करूं तो मैं देखने के लिए मिल रहा है और साइड को देख सकते हो। रियर प्रोफाइल की बात करूँ और इंटीरियर एग्जैक्टली कैसा होगा वो अभी तक Tata ने ऑफिशियली रिवील नहीं किया है। फ्रंट और साइड प्रोफाइल को देखकर अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इंटीरियर भी सेम ऑटो एक्सपो में जैसा दिखाया था वैसा ही होगा।
इसका फ्रंट देखकर ऐसा लगता है जो Tata, जैसे Tata Harrier को चारों तरफ से दबा दिया हो, कंप्रेस कर दिया हो, Harrier की तरह ही इसमें सबसे ऊपर एलईडी डीआरएल, उसके साथ ही अंदर की ओर आपको टर्न इंडिकेटर दिया गया है। उसके नीचे आपको dual chamber projector headlamp दिए गए हैं। सबसे नीचे बम्पर पर आपको हेलोजन फॉग लैंप दिए गए हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर देखने के लिए मिल रहा है। जिस तरह Harrier स्पोर्टी और प्रीमियम लगती है, उसी की तरह इसको भी डिज़ाइन किया गया है। Dual machine cut alloy with six size sixteen inches होगा। और भी काफ़ी सारे तरह के इसमें फीचर Tata इंट्रोड्यूस कर रहा है, जैसे कि अंदर सबसे हैवी फीचर्स के साथ Tata अपनी जैसे और भी गाड़ियाँ बना रहा है, तो फीचर वाइज भी काफ़ी ज़्यादा गाड़ी मस्कुलर और हैवी होने वाली है। वहीं अगर मैं इंटीरियर की बात करूँ तो इंटीरियर में आपको cruise control, seven inches music system और आपको जो इसमें एम आई डी है वो भी काफ़ी अच्छी मिल जाएगी, पुश स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाएंगे और भी काफ़ी सारे तरह के फीचर मिल जाएंगे। एम आई डी आपको semi डिजिटल मिल जाएगी, रेक्टेंगुलर ए सी वेंट मिल जाएंगे, आपको ऑटो climate control ए सी मिल जाएगा। काफ़ी सारे फीचर्स हैं जो कि मुझे सच में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। रोड प्रेजेंस भी काफ़ी अच्छी होने वाली है गाड़ी की। जिस तरह का इंटीरियर इसमें दिख रहा है शायद वैसा ही Tata रिवील कर सकता है। ये आपको इंडियन ऑटो एक्सपो की फ़ोटो है जो कि जिसमें Tata ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था और अपनी गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा सुंदर दिखाया था। तो मुझे ऑफिशियली गाड़ी काफ़ी अच्छी पसंद आ रही है। अगर मैं इसकी प्राइस रेंज की बात करता हूँ तो प्राइस रेंज भी कुछ मारुति इग्निस और के U V one double O N X T से सिमिलर ही रहने वाली है। पीछे अगर मैं रियर डोर की बात करता हूँ तो रियर डोर हैंडल भी आपको ऊपर ही मिलेगा। टेल लैम्प टी शेप मिल जाएंगे जो काफ़ी ज़्यादा इस segment की गाड़ी को मस्कुलर बनाते हैं। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.